अमृतपाल लगातार दिखाई देता है वीडियो में यहाँ वहाँ, लेकिन पकड़ से बाहर है, क्या लगता है?
देखिए, पंजाब की सरकार कानून व्यवस्था को मेंटेन किए हुए है।
हम्म।
जो भी अपराधी है, मैं समझता हूँ कि जल्द गिरफ्त के अंदर आएंगे।
जी। हम्म।
मैं भगवंत मान जी को और उनकी पुलिस को बधाई देना चाहूँगा कि इतना बड़ा ऑपरेशन बिना एक गोली चलाए हुए, बिना कोई खून खराबा किए हुए किया और पंजाब के लोगों के मन के अंदर कानून की जो रिस्पेक्ट होनी चाहिए उस रिस्पेक्ट को कायम
हम्म। हम्म। जी। हम्म। हम्म। उस रिस्पेक्ट को कायम है। लेकिन कहा यह जाता है कि जिस तरीके से अमृतपाल लगातार वो पनपता रहा और आगे बढ़ता रहा और जिस तरीके से निकल के आया, उसने एक तरीके से पूरे लोकतंत्र को जो एक थ्रेट दिया, धमकी दी, वो कहीं ना कहीं इस उसमें था मुगालते में कि उसको एक सपोर्ट मिल जाएगा और उसकी बात मानी जाएगी।
किया। नहीं, जब कायर व्यक्ति धर्म का सहारा लेते हो तो उसको उचित नहीं कहा जा सकता।
हम्म। हम्म। जी।
अमृतपाल जी गुरु ग्रंथ साहब को लेके जो घटना की थी, पंजाब पुलिस और पंजाब के मुख्यमंत्री ने बयान दिया कि हम गुरु ग्रंथ साहब की बेअदबी किसी कीमत पे बर्दाश्त नहीं कर सकते, इसलिए हमने उस दिन कुछ नहीं किया क्योंकि गुरु ग्रंथ साहब की आड़ थी।
हम्म। जी। जी। हम्म। हम्म। जी।
परंतु पंजाब पुलिस हर तरीके से सक्षम है और अपने काम पे लगी हुई है।
सुशील जी, धर्म की आपने बात की, धर्म को लेकर के आज बंगाल जल रहा है, बिहार जल रहा है, उत्तर प्रदेश के कई इलाकों में चीज़ें देखी जा रही हैं। क्या लगता है कि क्या सियासत सिर्फ अब धर्म के सहारे ही चली जाएगी, या हमारे पास जो मुद्दे हैं जन जनता के हितैषी जो मुद्दे माने जाते हैं उनको लेकर के राजनीति की जाएगी?
भारतीय जनता पार्टी जनहित के मुद्दों से कोई सरोकार नहीं रखती, ना रोजगार से, ना किसान से, ना जवान से।
हम्म। हम्म।
केवल और केवल धर्म और जाति के आधार पे 2024 के लिए इस देश को बांटना चाहती है।
हम्म। हम्म।
क्या सत्ता की सीढ़ी मनुष्य के लाशों के ऊपर से गुजरेगी?
लेकिन हम्म। हम्म।
ये सोचने वाली बात है।
हम्म।
हिंदुस्तान को जला के अगर राज पर बैठ भी गए तो सुकून नहीं मिलने वाला है।
हम्म। हम्म।
सुकून मिलता है इंसानियत से, सुकून मिलता है आदमियत से, सुकून मिलता है लोगों की हंसी के साथ।
जी। हम्म। हम्म।
अगर लोगों को हम आपस में लड़ाएंगे तो वो देश की विकास का रास्ता नहीं है।
हम्म।